और अब खबर Madhya Pradesh से है, जहां के उत्तर पूर्वी क्षेत्र में स्थित Rewa संभाग आज तेजी से एक उभरते औद्योगिक केंद्र के रूप में अपनी पहचान बना रहा है। अपनी सांस्कृतिक धरोहर, प्राचीनता, प्राकृतिक संसाधनों की प्रचुरता और खनिज भंडारों के साथ यह क्षेत्र निवेशकों के लिए भी अनगिनत अवसर प्रस्तुत करता है। यही कारण है कि बुधवार को Madhya Pradesh सरकार यहां पांचवीं regional industry conclave करने जा रही है।
Madhya Pradesh के विंध्य अंचल का Rewa का ये Krishna Raj Kapoor Auditorium तैयार है देश दुनिया से आने वाले निवेशकों के लिए। यहाँ पर बुधवार को तमाम निवेशक होंगे और मंच पर Madhya Pradesh की सरकार होगी। मुख्यमंत्री खुद वन टू वन मीटिंग निवेशकों के साथ करेंगे और विंध्य अंचल में औद्योगिक संभावनाओं को बताएंगे। साथ ही ये भी बताएंगे कि अब विंध्य अंचल एयर कनेक्टिविटी के साथ भी तैयार है।
Madhya Pradesh के Rewa संभाग के चौरहट्टा, गुढ़ा बाईपास और त्योथर जैसे प्रमुख औद्योगिक क्षेत्र राज्य के आर्थिक विकास में महत्वपूर्ण भूमिका निभा रहे हैं। इन क्षेत्रों में निर्माण सामग्री, कृषि आधारित उद्योग, धातु उद्योग और खाद्य प्रसंस्करण जैसे उद्योग प्रमुखता से उभर रहे हैं।
तो Madhya Pradesh में आप आपको प्रदान की जाए जिससे आपका यहाँ पर निवेश सुरक्षित।
Rewa संभाग खनिज संसाधनों से समृद्ध है।
बहुत बहुत धन्यवाद सर। और अब लोकल इकोनॉमी को बूस्ट देते हुए एमएसएमई से समृद्धि होने निवेश प्रोत्साहन विभाग।
यहाँ प्रचुर मात्रा में चूना पत्थर, डोलोमाइट और बॉक्साइट जैसे खनिज पाए जाते हैं, जो औद्योगिक गतिविधियों के लिए अत्यंत महत्वपूर्ण है।
हमारे Madhya Pradesh शासन के श्री चैतन्य स्वागत है इस कार्यक्रम में।
विंध्य क्षेत्र से बहुत सारे लोग Madhya Pradesh की इकोनॉमी में, Madhya Pradesh के शासन प्रणाली में योगदान देते हैं और बहुत अधिक कंट्रीब्यूट करते हैं। उस ढंग से इस रीजनल समिट का Rewa में होना यह एक नए आयाम स्थापित करेगा।
This industry conclave will help a lot of youth and young entrepreneurs to uh, come uh, because uh, such type of uh, platform give a lot of motivation to uh, present youth and uh, young entrepreneurs.
Rewa संभाग में उद्योगों को स्थापित करने के लिए मजबूत आधारभूत संरचना तैयार की गई है, जिसमें सस्ती औद्योगिक भूमि, बिजली और जल की बेहतर उपलब्धता शामिल है। सरकार की कर छूट, सस्ती दरों पर भूमि और प्रोत्साहन योजनाएं निवेशकों को इस क्षेत्र में निवेश करने के लिए प्रेरित कर रही है।
हमारे Madhya Pradesh शासन के श्री चैतन्य त्योथर और उद्योगपति जो कार्यक्रम का प्रारंभ किया है, जब अंकित किया है मोहना में करीब दो।
व्यापार व्यवसाय की दृष्टि से तो सभी प्रकार की यातायात की सुविधा अत्यंत आवश्यक है और स्वाभाविक रूप से रेल की, हवाई की और सड़क मार्ग की तीनों की संभावना। और इसमें खास करके अब तो कार्गो जब आ रहा है दिल्ली में और खास करके हवाई यातायात से ऐसा गुड्स जो तुरंत पहुंचाना है, ये बड़ी भूमिका रहेगी।
रीजनल इन्वेस्टर समिट की अच्छी तैयारी है और कल मुख्यमंत्री जी वहां पधारेंगे और देश भर के इंडस्ट्रियलिस्ट आएंगे। 4000 स्टेशन हो चुके हैं और उनकी जो भी अड़चने हैं वहां पे चर्चा होगी और उनका समाधान निकलेगा और निवेश का रास्ता प्रशस्त होगा।
इस दौरान बायर सेलर मीट भी होगी।
Madhya Pradesh की श्री राकेश शुक्ल जी पूर्व
इस मीट में ढाई हजार से अधिक उद्यमी शामिल होंगे। मीट में 10 से अधिक राज्य उत्तर प्रदेश, गुजरात, राजस्थान, छत्तीसगढ़, महाराष्ट्र और हरियाणा से उद्यमी शामिल होंगे।
मालवा, महाकौशल, बुंदेलखंड और ग्वालियर चंबल के बाद अब Madhya Pradesh की सरकार विंध्य अंचल पहुँची है और विंध्य की संभावनाओं को निवेशकों के सामने रखेगी। इस दौरान देश दुनिया से आने वाले निवेशकों को बघेलखंड और विंध्य के स्वादिष्ट पकवान भी चखाए जाएँगे। कैमरामैन विजय शर्मा के साथ आदित्य श्रीवास्तव, DD News, Rewa.
और उत्तर प्रदेश की योगी आदित्यनाथ सरकार।